मंडी लोकसभा सीट से कॉंग्रेस प्रत्याशी विक्रम आदित्य सिंग ने मंडी में प्रेस कॉंफरेंस की इस दौरान उन्होंने मीरिया को संबोधित करते हुए कहां कि हम नए जोश और नए मजबूती के साथ चुनाव लडेंगे और लोकसभा में मंडी के हर मुद्दे को उठाया जाएगा इसके साथ कंगना रनौत पर निशाना साधते हुए कहां कि मंडी कंगना हर क्षेत्र में जाकर अलग-अलग पहनावा कर मुडलिनिंग रही है जो एक उनका बनावटी चहरा है आज हम मंडी के एतिहासिक पंचवक्तर मंदिर में आये हैं जिसका आपदा के दुरान आप जानते हैं कि बहुत ज़्यादा नुकसान यहां पर हुआ था मैं खुद यहां पर आया था और इस पूरे इलाके में पानी भर गया था मंदिर के अंदर पानी भर गया था इसका इसको भी हमने रेस्टोर करवाया है और नया ब्रिज जो है मंडी शहर को जोडने के लिए बनाया है वैसे ही हमारा जो ब्यास नदी का यहां से चैनलाइज करने का और एक रिवर फ्रंट बनाने का एक प्रियास हम कर रहे हैं ताकि आने वाले समय में एक ये एरिया बहुत इस सके इसका सवंदर्य करन किया जा सके और साथ ही साथ जितने भी टूरिस्ट यहां पर आते हैं उनको एक रिवर फ्रंट की सुविदा यहां पर मिले तो यह मेरा प्रियास रहेगा जब हम चुनाव जीतेंगे उसके बाद हम जो यह ब्यास का रिवर फ्रंट है मंडी शहर का बड़े अतिहासिक पंचवक्तर मंदिर के साथ इसको जो है ड्वलब किया जाएगा और एक बहुत अच्छा टूरिस्ट हब जो है यह शहर वासियों के लिए भी और बहार से भी जो लोग यहां पर आएंगे उनके लिए यहां पर यह बनाया जाएगा यह मंडी के लिए हम मंडी से कैमरामैन युगमार्ग टीवी